है गाइस मैं नम इस विरिन सिंग विलकम तो दे लर्नम चैनल सो एंटिये ने जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया है बिएच यू यू जी और पीजी एक्जामिनेशन के लिए सो अंडर ग्रेजुएट टेस्ट और जो पोस्ट ग्रेजुएट टेस्ट होता है उसके लिए जो है इन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है 19th September को ये notification जारी किया गया था जिसमें बताया गया है कि NTA जो है वो conduct करेगा BHU के examination को भी और ये academic session 2021 और 22 के बीच में जो admissions होंगे उनके लिए किया जाएगा ये exam जो है 28 और 30 September यानि कि throughout country from 28 to 30 September and 1, 3, 4 October को लिया जाएगा आपके CBT mode या hybrid जिसमें tablets या pen paper mode को भी use किया जा सकता है तो इन्होंने तीनों mode को रखा हुआ है ऐसा नहीं है कि सिर्फ CBT वो depend करता है कि कौन सा exam किस तरीके से होगा इसके लिए जो है आपको कौन कौन से schedules है उसके लिए date wise, shift wise में annexure 1 का use करना है किस schedule में कौन सा exam होने वाला है and candidates who desire to appear in the test may check their details of the test paper code and the subject code and program wise in the information bulletin इन्फामिसिन बुलेटें डाउनलोड करिए UAT या PATK या आपको website पर मिल जाएगा और वहां से download करके जो है आप देख सकते हैं कौन सी website पर आपको जाना है that you can use BHU यहां पर दिया हुआ है already bhu.nta.nic in या nta.ac.in पर जा सकते हैं या जो है bhu.nta.ac.in पर आपकिसी भी query को mail भी कर सकते हैं यहां पर इन्होंने दिया हुआ है कि day 1 में जैसे 8 September को कौन-कौन से exam होने वाले हैं किस-किस day पर shift पर और उसके बाद duration of exam क्या होगा और mode क्या होगा CBT का मतलब है computer based mode तो आप देख सकते जैसे UG में BFA bachelor of fine arts जो है वो 28 को है 8-9 बज़े के बीच में CBT mode में PG में बहुत सारे courses हैं जैसे कि अलग-अलग normal है AG, MSE agriculture का exam 28 को है CBT mode में जो लिया जाएगा इसके इलामा अगर हम बात करते हैं और भी examinations के लिए जो कि normally PG में this is like masters अगर आप कर रहे है medical laboratory and technology इसको MLT बोलते है vocational medical laboratory and technology में तो यह आपके CBT mode में लिया जा रहा है अगर आप MSE ba-informatics जो कि for females only है इसके लिए आपको करना है तो आप PG के अप्लाई कर सकते हैं CBT mode में ये भी 28 को है इसके अलावा PG में कुछ-कुछ आपके अगर if you are appearing for MBA Agree Businesses Agree Business में अगर MBA करना चाहरे है उसका exam जो है आपका CBT mode में 29 को है day 2 shift 2 में इसके अलावा PG में और भी exams है जैसे tourism and travels बहुत सारे जो अलग-अलग cases वहाँ पर पाया जा रहे है अपार्ट फ्रम डाट day 13 30 of September को जो है M.TIC Agricultural Engineering में है आपका PG ये दे सकते हैं CBT mode में अगर आप Agricultural Engineering में M.TIC करना चाहते है स्वाल and Water Conservation Engineering में ये option है आपके लिए भर सकते हैं Master of Agree Business Management इसमें कर सकते हैं M.Sc in Computer Science ये भी चीज़े हैं जो आप करना चाहते हैं और अपार्ट फ्रम डाट M.Sc Geology अगर देना चाह रहे हैं तो आप PG examination में CBT mode में ये है so other examination जो है ये इस तरीके से चल रहे है डे फॉर्थ में आपके लिए अलग-अलग examinations है तो ये स्ट्यूर्स आप देख सकते हैं कि कहां-कहां पर जैसे की M.Sc Biostatistics जो है वह आपके लिए PG में है डे फाय फॉर्थ में था तो चार-पांच देट दिये हुए हैं हर दिन कुछ न कुछ न कुछ न कुछ न कुछ न कुछ एक्जामनेशन्स होने वाले हैं ये examinations कंडक्ट कराएगा कौन NTA और जैसे MSC Food Technology के लिए है बहुत सारे courses हैं आप जो भी आपको suitable लगता है आप उनको opt कर सकते हैं क्या करना है आपको जाना है website पे you can just go on website लेके चलता हूँ मैं सीधे अगर आपको website पे तो यह रहा वेबसाइट यह वेबसाइट पे जाने के बाद यहां से registration कर सकते हैं चाहे तो आप P.T. U.E.T. का करिए undergraduate का चा क्या eligibility है और किस तरीके से जो है हम किस course में eligible है तो यह सारी चीज़े आपको इस website पे मिल जाएंगी just go to BHU net या इस particular website पे और यहां से जो है सारे information को carry out कर सकते हैं तो चलिए all the best for your examination guys prepare करिए और आगे आने वाले में PG के लिए कुछ specific जैसे biochemistry MLT and all में क्या-क्या आपको strategy होनी चाहिए उसके ऊपर भी वीडियो लेकि आऊंगा अगर आपको वीडियो चाहिए तो comment box में जरूर बताइए कि आपको strategy वीडियो चाहिए या कोई भी और content के वीडियो चाहिए कोई topic आपको difficult लगता है तो just let me know I will make the video on this particular topic so चलिए thank you so much guys for watching बाबाय टेक्यों अगर पूरा करना हो CSIR का सपना तो मेहनस से बढ़कर कोई संकल्प नहीं जब बात हो बेस्ट तयारी की तो अनेकेडमी से बहतर कोई विकल्प नहीं अनेकेडमी का एक top educator जिसे विरेंदर सिंग के नाम से जानते हैं अपने smart teaching से वो कईयों के सपने पूरे कराते हैं जुड़िये अनेकेडमी के साथ और ले जाएए अपना CSIR अपने साथ देखिए विरेंसर की free classes अपनी तयारी आजमाने के लिए और use career referral code विरें 10% discount पाने के झाले बाले को अपने के लिए जानते हैं जारी के से विरेंसर के साथ आए चाणते हैं जाएए याद देखिए छार एक बाले